नवश्कान, उत्किष्ट कवित्री शद्दा सुनिल जी की एक कविता पड़ रही हूँ, उनके कावि संग्र हिमालय की कंद्राओं में से, कविता का शीर्षक है बुद्ध इस्त्री जीवन के पुर्वार्द में भयाव अंधेरी आधी रात में, वह उसको छोड़ कर चला गया, वह बुद्ध जैसी बाते करता था, वह बुद्ध जैसी बाते करता था, पर बुद्ध नहीं था उनकी नकल था, इसलिए जीवन के उत्रार्ध में लौट आया और जो कुछ भी त्याग गया था, उसको पानी की कामना में, मृत्यू में खुलता रहा किन्तो उसको सुईकार्ने वाली इस्त्री कभी भी बुद्ध जैसी प्रतिष्ठित नहीं की जीवन के पुर्वार्ध में भयावह अधेरी आधी रात में वह उसको छोड़ कर चला गया वह बुद्ध जैसी बाते करता था, पर बुद्ध नहीं खा उनकी नकल था, इसलिए जीवन के उत्रार्ध में लोट आया और जो कुछ भी त्याग गया था, उसको पानी की कामना में, मृत्यू में घुलता रहा किन्तो उसको सुईकारने वाली इस्त्रे कभी बुद्ध जैसी प्रदिष्ठित ना हुई शुक्रिया